Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज यहाँ पे हम 2018 का पेपर डिस्कस करने वाले हैं स्टूडेंट। इससे पहले हम कुछ क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये है मेरा सेशन 22 सेशन है ये मेरा, ठीक है। तो अब हम आगे यहाँ पे मूव करते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 34 तक, ठीक है। आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स किया स्टूडेंट, इवन बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे को बता भी रहे थे कि ma'am this session are very helpful, right. इससे स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से ये पता चलता है कि हाँ जी पी वाई क्यू की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, राइट। बिल्कुल मिरर की तरह एक्ट करता है, अगर एग्ज़ाम को आपको पढ़ना हो, ठीक है, तो मिरर की तरह एक्ट करेगा ये, just like a mirror, right. So student इससे आपको एक आइडिया लगता है, राइट, एग्ज़ाम के बारे में कि हाँ जी उसमें क्वेश्चन किस टाइप से आ रहे हैं, कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस बार बार आ रहे हैं, रिपीट रिपीटेशन कितनी हो रही है, क्या लेवल है पेपर का, राइट, कितनी डेप्थ में आ रहा है, फैक्चुअल क्वेश्चन कितने आ रहे हैं, राइट। जो स्टेट पीसीएस होते हैं खास करके उनमें स्टेट की या रीजनल न्यूज़ की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहती है, तो उसको किस तरीके से हम हैंडल करें या उसको मैनेज कैसे करें, कहाँ तक के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये तो नहीं है कि बहुत बैक डेट से क्वेश्चन आ रहे हैं, राइट, करंट अफेयर के। तो इन सब का आपको बहुत अच्छे से आइडिया लगता है स्टूडेंट पीवाई सेशन के अंदर, ओके। तो ठीक है स्टूडेंट, यहाँ पे हम रीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 34। तो स्क्रीन पे है स्टूडेंट, मेरे साथ आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, राइट, उसको समझना है एंड आफ्टर that फिर उसको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ऐसे करते जाना है आपको स्क्रॉल और बस सेशन को देखते जाना है, नहीं, मेरे साथ साथ सेशन को देखो, स्टेटमेंट को पढ़ो, फिर चाहे आप फ्रेशर ही क्यों नहीं है, ठीक है, फ्रेशर ही क्यों नहीं है, बट फिर भी आपको जो है ना स्टेटमेंट को पढ़ना है, क्योंकि जब आप पढ़ोगे, राइट, जैसे मान लो आप पॉलिटी पढ़ोगे, ज्योग्राफी पढ़ोगे, कुछ भी पढ़ोगे, तो आपको आइडिया लगता है कि हाँ जी ये स्टेटमेंट मैंने वीडियो के अंदर देखी थी और अभी मेरे सामने वही स्टेटमेंट मैं पढ़ रहा हूँ, तो आप उस चीज़ को बहुत ध्यान से पढ़ते हो, राइट, आपका फोकस बहुत अच्छे से बनता है, ओके। तो मेरे साथ साथ आपको पढ़ना है, पॉज लेना है, फिर उसका आंसर करना है, चाहे आप गलत आंसर करो सही करो, बट करो, राइट, करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और जो बच्चे पहले से थोड़ा फेमिलियर हैं, कुछ सब्जेक्ट्स उनके कवर हो गए हैं, उनके लिए तो मतलब मैंडेटरी है, मुझे कहने की ज़रूरत है ही नहीं उनको कि आपको पॉज लेना है, आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, राइट, ओके। तो देखिए कहता था panchayati elections, the panchayati elections are scheduled in the month of scheduled in the month of September 2018 in Punjab. Consider the following statements about the Panchayati Raj institutions. Which of them are correct? Is incorrect. Incorrect statement पूछी है स्टूडेंट उन्होंने, ठीक है। जब इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपसे जब भी पूछे ना स्टूडेंट, आप उसको सर्कल ज़रूर करो, ठीक है, ये गलती बिल्कुल नहीं करनी।
तो क्या आया, the term of the office to the panchayat, panchayat at every level is 5 year. ठीक है, उन्होंने बोला कि जो टर्म है ऑफिस की, किसकी, पंचायत की, वो 5 साल की है, है या नहीं है? आप सबको पता ही होगा 5 साल की होती है। तो पहली स्टेटमेंट तो हमारी सही ही होगी। तो दूसरी स्टेटमेंट देखते हैं, कहता the direction of the, the direction and control of preparation of electoral roll and conduct of all elections to the panchayats shall be vested in the Election Commission of India. अब ये बोल रहे हैं यहाँ पे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो सारे हमारे जितना भी हमारा इलेक्टोरल रोल प्रिपेयर होता है या इलेक्शंस होते हैं पंचायत को, वो उसको कंट्रोल करता है डायरेक्टली। वर्ड है डायरेक्टली। फिर थर्ड स्टेटमेंट है हमारी D statement, three, C, the state legislature may make provisions with respect to all matters relating to elections in the panchayat. फिर ये बोल रहे। फिर डी है, कहता the seventy third amendment act provides for the reservation of not less than 1/3 of the total member of seats for women including the number of seats reserved for women belonging to S C S T. तो ये भी स्टेटमेंट हमारी सही है, ठीक है, डी ऑप्शन भी हमारा ठीक है। तो अब बताओ कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है अपना, बताओ। पॉज लो स्टूडेंट वीडियो में, फिर आपको क्वेश्चन करना है। तो क्या आंसर होगा इसका? सी आंसर होगा स्टूडेंट, ठीक है, सी आंसर होगा। तो क्या ऑप्शन बना हमारा? सी। क्यों? सॉरी सॉरी सी नहीं स्टूडेंट, बी आंसर बनेगा इसका। Why? Because the direction and control of preparation of electoral roll and conduct of all elections panchayati shall be vested in not a Election Commission of India student, it is State Election Commission, State Election Commission student, State Election Commission, State Election Commission, not a Election Commission of India student. Panchayati Raj पे हमारा स्टेट इलेक्शन कमीशन कंट्रोल करता है स्टूडेंट, ना कि हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करता है, ठीक है जी। तो हमारा बी ऑप्शन जो होगा वो हमारा करेक्ट बनेगा, ना कि सी बनेगा। क्लियर है स्टूडेंट? ओके है। तो 35 नंबर क्वेश्चन पढ़ो student, this is also very important question. Polity के तो इतने ज़बरदस्त क्वेश्चन आए हुए हैं पेपर में। कहता है who is the chairperson of the inter state council. Inter state council के चेयरपर्सन कौन है? President of India, the union cabinet, the prime minister, the union home minister. तो कौन है? Our prime minister, ठीक है। Who is the chairperson of inter state, मतलब कि दो स्टेट्स, ऐसे हर जितने भी हमारे इंडिया में स्टेट्स हैं ना स्टूडेंट, उनकी एक काउंसिल होती है, ठीक है, जो मतलब स्टेट्स के अंदर कोऑर्डिनेट बना के रखती है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के अंदर कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन बना के रखती है। तो उस काउंसिल के जो चेयरपर्सन होते हैं that is our, uh, prime minister. Okay जी, ठीक है जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है the word bureaucracy was first coined By what? ठीक है, ब्यूरोक्रेसी जो वर्ड था वो पहली बार किसने कॉइन किया था, बताइए किसने कॉइन किया था? ये स्टेटमेंट्स, ऐसी स्टेटमेंट्स जो होती है ना स्टूडेंट्स, देखो ये पॉलिटिकल थ्योरीज की क्वेश्चंस हैं, या तो आपको आते हैं या आपको नहीं आते, दो ही कंडीशंस है इसमें, ठीक है, या तो आते हैं या फिर नहीं आते, राइट। तो ऐसे क्वेश्चन को ना स्टूडेंट आप जो है ना अटेम्प्ट मत किया करो अगर आपको नहीं आते, क्योंकि पता ही होता है कि गलती होगा क्वेश्चन, ठीक है, सही तो नहीं होगा, राइट। सही होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं स्टूडेंट्स ऐसे क्वेश्चंस के। अगर आता है तभी अटेम्प्ट करो, अदरवाइज आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही मत करो, ठीक है जी। हाँ जी, हाँ जी, तो कौन थे? विंसेंट सी डी गॉर्ने, ठीक है। विंसेंट डी गॉर्ने जो थे उन्होंने पहली बार क्या किया था, हमारा the term bureaucracy को क्या किया था, कॉइन किया था। आप भी तो ब्यूरोक्रेट ही बनोगे ना, है ना, तो आप सब भी ब्यूरोक्रेट बनोगे। तो इसी टर्म को किसने कॉइन किया था, विंसेंट डी गॉर्ने ने, ठीक है जी, ओके। हाँ जी, तो नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन को पढ़ो स्टूडेंट, बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है स्टूडेंट। अच्छा, कहता है which of the following resulted from the Bretton Wood conference. Bretton Wood conference के रिजल्ट में क्या चीज़ आई थी, क्या बना ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद? यूनाइटेड नेशन बना, हमारा लीग ऑफ नेशन बना, institutions meant for checking nuclear proliferation बना, डी ऑप्शन हमारा वर्ल्ड बैंक या आईएमएफ एंड आईएमएफ बना, ठीक है। हाँ जी बताइए, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ठीक है, आईएमएफ क्या बना स्टूडेंट बताइए, क्या बना था स्टूडेंट? वर्ल्ड बैंक और हमारा आईएमएफ बना था। किसकी कॉन्फ्रेंस में? ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के अंडर, ठीक है, जो हमारा वर्ल्ड बैंक है और आईएमएफ है। तो ठीक है स्टूडेंट, आप मुझे ये बताओ आईएमएफ का और वर्ल्ड बैंक का मैंने पहले ही करवा के रखे हुए हैं आपको, दोनों के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। दोनों के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं स्टूडेंट, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। Do comment students, ठीक है, पता चलता है आपकी सीरियसनेस कितनी होगी इसमें, ठीक है, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। हाँ जी, क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन पढ़ो। हम्म, क्वेश्चन है, कहता which one of the following is not a sufficient ground for convening a joint sitting. Not पूछा है student, joint sitting of both the houses of parliament. कहता दोनों हाउसेस जो हैं हमारे, कौन कौन से, हमारा अपर हाउस मतलब कि लोकसभा, सॉरी लोअर हाउस लोकसभा, और जो हमारा राज्यसभा है, इन दोनों की जॉइंट मीटिंग। पता है ना आपको कि जो हमारा राज्यसभा है और जो हमारा लोकसभा है, दोनों की जॉइंट, एक जॉइंट सेशन भी हो सकता है स्टूडेंट।
ठीक है, जॉइंट सेशन भी हो सकता है, ठीक है, कब नहीं हो सकता ये पूछा उसने, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट में कहता है, कहता है rejection of a bill by one house of the parliament, अगर एक हाउस हमारा बिल रिजेक्ट कर दे, ठीक है, when the other house has passed, कहता है एक हाउस जो है हमारा, मान लो लोकसभा ने उसको क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया और आ, हमारी राज्यसभा ने पास किया हुआ है, ठीक है, अच्छा, या वाइस वर्सा भी हो सकता है। फिर दूसरे में कहता है both houses have finally disagree agreed as the bill amendments to be made in the bill, कि किसी बिल के अंदर आपने क्या किया, अमेंडमेंट की, ठीक है, और दोनों हाउसेस ने फाइनली उस पर डिसअग्री कर दिया कि नहीं ये अमेंडमेंट सही नहीं है, ठीक है। थर्ड कहता है मोर देन सिक्स मंथ, छः महीने से भी ज़्यादा time have elapsed from the date of the reception of the bill by the other house without the bill being passed by it, ठीक है, सिक्स मंथ से ऊपर हो चुका है, ठीक है, टाइम पीरियड हमारा। फिर हमारा डी स्टेटमेंट है, कहता है president has refuse to give his assent to the bill. आपको पता है स्टूडेंट, कोई भी जब भी बिल बनता है, ठीक है, वो बिल जो है, ठीक है, फाइनली तभी पास होता है स्टूडेंट जब तक, जब प्रेसिडेंट की हमें एसेंट मिलती है। विदाउट प्रेसिडेंट की एसेंट के बिना कोई भी बिल जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता, ठीक है। डिस्पाइट the fact कि अगर दोनों हमारे हाउसेस जो हैं अगर वो पास भी कर दें, ठीक है, और उसके बाद प्रेसिडेंट जो है अगर उसको मना कर दे तो वो बिल जो है वो कभी भी इम्प्लीमेंट नहीं होगा, एग्जीक्यूट नहीं होगा वो बिल, ठीक है, वो ऐसे ही पड़ा रहेगा, ठीक है जी। अब मुझे स्टेटमेंट करेक्ट बताइए स्टूडेंट, मैंने क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझा दिया आपको, अब मुझे आप करेक्ट आंसर दीजिए। अच्छा, नॉट पूछा स्टूडेंट, सबसे पहले तो आप ये बात ध्यान रखना मेरी बात, उसने क्या पूछा है, not, not sufficient ground, not sufficient ground, तो डी ऑप्शन हमारा बनेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि बाकी कंडीशन सारी सफिशिएंट ग्राउंड होती हैं joint sitting. President has refuse to give his assent, ये कोई सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है कि आप एक जॉइंट सिटिंग कराओ दोनों हमारे हाउसेस की, ठीक है, जॉइंट सिटिंग करवाओ, ये कोई सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है कि प्रेसिडेंट ने उसको रिजेक्ट कर दिया या एसेंट नहीं दी है तो आप जो है वो एक जॉइंट सेशन कराने लग जाओ। नहीं, जॉइंट सेशन करा भी लोगे तो भी आपको प्रेसिडेंट के पास एसेंट लेने तो जाना ही पड़ेगा, एसेंट तो उनकी चाहिए ही चाहिए, चाहे फिर आप जॉइंट सिटिंग ही क्यों करा लो, है ना। तो ये तो आपका फिर ऑप्शन जो है वो तो ग्राउंड बना नहीं ना, ठीक है, ओके जी, ओके ओके बच्चा, ठीक है। तो थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन पढ़ो।
हाँ जी, क्वेश्चन पढ़ो स्टूडेंट। हाँ जी, कहता है celebrating its 50 year Booker's Prize declared its best of the man, best of the man Booker's Prize on seventh of July 2018, which which book won prize. See here student, अभी ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, है ना। आप देख रहे हो जिस साल पेपर आया ना उसी साल का वो करंट अफेयर पूछ रहे हैं। तो इसका मतलब अगर हमारा पेपर, जैसे जो पीसीएस का पेपर है वो 2024 में हो रहा है, है ना, तो स्टूडेंट सी हियर, अगर वो हमारा पेपर के जो चांसेस हैं होने के वो जैन और फेब में है कि स्टार्टिंग में हमारा पेपर हो जाएगा प्रीलिम्स का, तो जो हमारा करंट अफेयर इम्पॉर्टेंट है वो कौन सा है, 2023 का करंट अफेयर इम्पॉर्टेंट हुआ ना, राइट। 2023 का हमारा करंट अफेयर क्या हुआ, इम्पॉर्टेंट हुआ, ठीक है, ओके। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है स्टूडेंट इसका बताइए मुझे, seventh July 2018 which won है दिस प्राइज, ठीक है। देखो स्टूडेंट ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना स्टूडेंट, वो या तो आते हैं या नहीं आते, ठीक है, सीधी बात है। तो 40 का ऑप्शन होगा हमारा सी, होम फायर, ठीक है जी। करंट अफेयर आपने पढ़े होंगे बहुत अच्छे से तो आप क्वेश्चन कर ले जाओगे, नहीं पढ़े होंगे तो आपका नहीं होगा क्वेश्चन, ठीक है। तो 40 नंबर क्वेश्चन देखो, कहता है which of the following statement are not correct, correct नहीं है ये पूछा है। तो देखिए, as per the provisions of the constitution the council of the ministers is both collectively and individually responsible to the Lok Sabha. सबसे पहले तो स्टूडेंट उसने नॉट करेक्ट पूछा है, ये बात आप अपने माइंड में अच्छे से बिठा के रखो। दूसरा कहता है the a censure motion must state that the reason of its adoption. फिर थर्ड ऑप्शन है, कहता है a no confidence motion must set out the ground on which it is based. Fifth option है स्टूडेंट हमारा, फोर्थ ऑप्शन है हमारा दैट इज कि if a no confidence motion is passed by the Lok Sabha, ठीक है, the council of minister is bound to resign. Not correct पूछा है, तो अब मुझे बताओ स्टूडेंट कौन सा ऑप्शन नॉट करेक्ट है, बताओ। एक बार पॉज लो स्टूडेंट और स्टेटमेंट दोबारा से पढ़ो, कौन सी स्टेटमेंट गलत है। मैं आपको टाइम देती हूँ स्टूडेंट यहाँ पे, ठीक है, टाइम दे रही हूँ, बताओ।
हाँ जी, डन है तो ठीक है। देखो स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट इनकरेक्ट है हमारी, सी स्टेटमेंट हमारी, देखिए आप ध्यान से। कहता है no confidence motion must set on the grounds on which it is passed, नहीं, तो सी ऑप्शन जो है ना स्टूडेंट वो हमारा यहाँ पे क्या है, not correct बनेगा, बाकी सब सही है। देखो कैसे, अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन यहाँ पे पास हो जाता है तो सारे मिनिस्टर्स को बाउंड रिजाइन है वो बिल्कुल करना पड़ेगा। सेंसर मोशन जब भी होता है तो उसका रीज़न बताना पड़ता है, बिल्कुल करना पड़ता है। As per the provision constitution the council of minister जो होता है वो कलेक्टिवली भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं वो सारे रिस्पॉन्सिबल होते हैं और इंडिविजुअल भी रिस्पॉन्सिबल। होम मिनिस्टर अलग से रिस्पॉन्सिबल है, डिफेंस मिनिस्टर अलग से रिस्पॉन्सिबल है, जो हमारा हेल्थ केयर वाले हैं वो अलग से रिस्पॉन्सिबल है, फैमिली वेलफेयर वाले अलग से रिस्पॉन्सिबल है, वीमेन वाले अलग से रिस्पॉन्सिबल है। हर एक मिनिस्टर जो है वो इंडिविजुअल क्या है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है जी, तो ठीक है, बताइए फिर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए आप यहाँ पे। कहता है in the first financial year of GST regime in the country concluded recently list of the following statements in the descending order of per capita revenue starting with the highest to the lowest. ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है स्टूडेंट आपका, फैक्ट है। ठीक है, ओके ओके, तो क्वेश्चन पढ़ो। कहता है in the first financial year of GST regime in the country concluded recently list of the following states in the descending order of per capita revenue starting with the highest to the lowest. तो क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट, वो पढ़ने के बाद इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है that is our A. Okay, तो करेक्ट स्टेटमेंट इसकी क्या है, हरियाणा, महाराष्ट्र, कर्नाटका, पंजाब। ठीक है, ये उस टाइम की लिस्ट है स्टूडेंट। ठीक है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है स्टूडेंट। ठीक है जी, चलो मूव करते हैं फर्दर। ठीक है, 42 नंबर क्वेश्चन पढ़ो बच्चे, बहुत ही मतलब प्यारा क्वेश्चन है। जीएसटी जिस टाइम पे आया वैसे ऐसे क्वेश्चन you know UPSC से उठाया इन्होंने ये क्वेश्चन, यूपीएससी ने भी सेम क्वेश्चन डाला था 2018 में। कहता the government has powers under the essential commodity act 1955 to declare a commodity as an essential commodity to ensure its availability.
To people at fair price, the commodities covered under the act include what? पहला है पेपर, दूसरा कहता है hank yarn made wholly from cotton, third option है fertilisers, fourth petroleum and petroleum products, fifth option है कॉटन एंड जूट सीड। कहता है जो इसेंशियल कमोडिटी एक्ट है हमारा, कौन सा, 1955 वाला, उसके अंदर कौन सी, इसके अंदर में से कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको हमने इसेंशियल कमोडिटी डिक्लेयर किए। इसेंशियल कमोडिटी का मतलब स्टूडेंट ये होता है, सिंपल मैं बताऊं, ऐसी कमोडिटीज, ऐसी कमोडिटी स्टूडेंट जो हमारे डेली लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, राइट, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है। सेकंड चीज़, मार्केट में उनकी अवेलेबिलिटी जो है वो एक फेयर प्राइस के ऊपर रहनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनका जो प्राइस है वो आसमान छू रहा है, कोई पर्सन उसको यू नो अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा है। तो कौन-कौन है? पेपर बिल्कुल इसेंशियल कमोडिटी है हमारी, राइट, हर बच्चे को, हर कॉलेज वाले को, हर किसी को पेपर चाहिए। हाँ कि yarn made wholly from cotton बिल्कुल ठीक है। फर्टिलाइजर्स बिल्कुल फार्मर्स के लिए इसेंशियल है, वो नहीं है तो, अ, हम फार्मिंग करेंगे कैसे। पेट्रोलियम एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट बिल्कुल इसेंशियल है। कॉटन एंड जूट सीड बिल्कुल इसेंशियल है। यही नहीं होंगे तो स्टूडेंट हम, हम मतलब वो नहीं कर सकते ना, इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हमारी कोई, कोई भी इकॉनमी का पार्ट जो है वो सस्टेन कर जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सारे ही होंगे, <coughs> ऑल आर करेक्ट ऑप्शंस, ठीक है जी। हाँ जी, तो 43 नंबर क्वेश्चन पढ़ो, कहता है with reference to the stand up India scheme which of the following state. उस टाइम का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। स्टैंड अप इंडिया स्कीम के बारे में क्वेश्चन है और करेक्ट पूछा है आपसे, ठीक है जी। हाँ जी, करेक्ट पूछा है। कहता है its purpose is to promote entrepreneurship among S C S T and women entrepreneurship. दूसरा है, कहता है it provides for refinancing through R B I. तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या है बताइए? कहता है स्टैंड अप इंडिया स्कीम, तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगी इसमें बताओ? कहता है its purpose to promote the entrepreneurship among S C S T and women. नहीं, उनको नहीं, पूरे सबको टारगेट किया गया था, एस सी एस टी या वीमेन को नहीं सिर्फ टारगेट किया गया था। इट प्रोवाइड फॉर रीफाइनेंस, बिल्कुल बिल्कुल प्रोवाइड ऐसा ही था। तो हमारी स्टेटमेंट टू करेक्ट होती है यहाँ पे, है ना, स्टैंड अप इंडिया स्कीम को लेकर, ठीक है जी। हाँ जी, तो 44 नंबर क्वेश्चन पढ़ो।
कहता है which of the following statements are correct regarding economic and statistical organisation of Punjab ESO, बता बताओ। कहता है it provides advisory services to the state government on economic matters to form policies. दूसरा कहता है it acts as a nodal agency for M P L A D scheme and helps district planning committees. ये जो है ना स्टूडेंट, ये वाली जो है ये ना हमारे एमपी से रिलेटेड है, जो हमारे लेजिस्लेचर्स, जो हमारे लोकसभा और राज्यसभा के एमपीज हैं ना स्टूडेंट, ठीक है, उनको अलग से ना फंड मिलता है एक्चुअल में, ठीक है, एक स्कीम को अप्लाई करने के लिए, ठीक है, तो उसके बारे में ये पूछा हुआ है। कहता है अच्छा ध्यान से पढ़ो, अभी ध्यान से पढ़ो इसको, स्टेटमेंट को ना, आप क्वेश्चन को कर ले जाओगे, ट्रस्ट मी स्टूडेंट, आप कर ले जाओगे, इसको करो एक बार। हाँ जी, तो क्या ऑप्शन बन सकता है आप बताना मेरे को। It provide advisory services to the state government for economic, बिल्कुल सही स्टेटमेंट। दूसरा कहता है it act as a nodal agency for MPLAD scheme and helps district planning, बिल्कुल सही है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है बच्चे, तो हमारा बोथ वन एंड टू हमारा दोनों ही करेक्ट स्टेटमेंट्स हैं, है ना, ठीक है, ओके ओके, आ, ये हो गया हमारा, हाँ ठीक है। तो अभी फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं, थोड़ा सा कम कर लेते हैं यार इसको, ज़्यादा ही हो गया, ठीक है, अब ठीक है जी। तो पढ़ना एक बार क्वेश्चन। कहता था international movement me too, पता है आपको मी टू मूवमेंट कितनी ज़्यादा उस टाइम पे पॉपुलर थी 2018 में, बहुत ज़्यादा। Started against sexual harassment that was popularized by Alyssa Milano in 2017 was originally started around 2006 by what? ये पॉपुलर तो स्टूडेंट हुई थी 2017 में जाके, किसके थ्रू? अलाइजा मेलानो के थ्रू, लेकिन ये 2018 में 6 में ये कॉन्सेप्ट आया था एक्चुअल में, पॉपुलर ये बाद में हुई 2017 में जाके। तो आप मुझे बताओ कि इसका करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा? कहता उमा थुरमान, तुराना बुर्के, अशले जुंड, एंजेलिना जॉली, तो कौन थे हमारे? तो तराना बुर्के जो था वो उसकी करेक्ट स्टेटमेंट थी, ठीक है जी, ओके। तो 46 नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं, हाँ जी, तो पढ़ो 46 नंबर क्वेश्चन। अच्छा, कहता है deficit financing means that the government borrows money from what? Deficit word का मतलब क्या होता है? कम। फाइनेंसिंग में आपको कम हो गया। आप ऐसे ना इकोनॉमिक के टर्म्स को अगर ध्यान से पढ़ भी लोगे ना तो भी क्वेश्चंस आएँगे आपको। सम-, रिवेन्यू डिपार्टमेंट नहीं, नहीं रिवेन्यू डिपार्टमेंट का वर्ल्ड बैंक नहीं, आरबीआई। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? आरबीआई, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जब भी उनका फाइनेंस बजट, अ, डेफिशिएंट होता है ना, तो आरबीआई से पैसा ब-, क्या करती है, बोरो करती है। कौन? गवर्नमेंट बोरो करती है स्टूडेंट। आरबीआई को बोलती है कि हाँ जी आप जो है हमें न्यू मनी प्रिंट करके दो, या फिर आप क्या करो, हमें इंटरेस्ट लोन, ठीक है, इंटर-, एक इंटरेस्ट रेट पे आप हमें पैसा दो, ठीक है। कौन देता है? आरबीआई देता है, ठीक है जी। तो 47 नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं बच्चे। हाँ जी, पढ़ना क्वेश्चन कहता है which of the following statements are true. True पूछा है सबसे पहली बात तो अबाउट अग्नि 5 मिसाइल, ठीक है, that was successfully test fired from Wheeler Island on June, uh, 3 2018। कहता है it is a nuclear capable intercontinental ballistic missile, ठीक है, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। फिर कहता है it features ring laser gyro based, uh, inertial navigation system. फिर थर्ड स्टेटमेंट कहता है, कहता है it does not have micro navigation system. अब बताना है आपको इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट पूछनी है, उसने करेक्ट पूछी है तो बताओ स्टूडेंट, थोड़ा पढ़ लो। आई थिंक सो कि अब तक तो आपने इन मिसाइल्स के बारे में थोड़ा बहुत तो पढ़ ही लिया होगा, राइट। मेरी भी यहाँ पे सारी साइंस ख़त्म हो चुकी है फॉर पीसीएस, ओके, तो पढ़ो फिर, ठीक है। तो क्या करेक्ट स्टेटमेंट बनेगी इसकी? 1 एंड 2। क्या बनेगी? 1 एंड 2। 1 एंड 2 इसका करेक्ट स्टेटमेंट बनेगा स्टूडेंट। क्यों बनेगा देखते हैं, देसी है। इट इज इंटरकॉन्टिनेंटल, बिल्कुल सही। It's feature, uh, ring laser, ring laser present है इसमें, ठीक है। It does not have micro navigation system, है भाई है, ठीक है। तो 1 एंड 2 स्टेटमेंट, ओके। 48, who recommends the minimum support price and issue price? I think so कि ये क्वेश्चन आई डोंट नो कितनी बार बता दिया होगा, that is commission for agriculture cost and prices. Okay students, let's move further. 49 number question पढ़ो, कहता है India has been re elected to the United Economic and Social Council. This is very important body student, this is very important, बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यूनाइटेड नेशन के जो हमारे 6 ऑर्गन्स हैं उनमें से वन ऑफ द ऑर्गन है हमारा ECOSOC. This is very important body student. United Nation, हमारा जो यूनाइटेड नेशन है उसके 6 जो ऑर्गन्स हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं, उनमें से वन ऑफ द मेजर जो है दैट इज अवर इकोसोक। अच्छा, तो पूछा है स्टेटमेंट आपसे, क्या पूछा है स्टूडेंट, ध्यान से पढ़ो। कहता है India will hold a 5 year term beginning from January 1 2018। दूसरा कहता है a country requires 1/3 of the total votes to become the member of ECOSOC. Correct statement पूछिए तो बताओ क्या है।
तो क्या है करेक्ट स्टेटमेंट हमारी? टू स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि this is not the five year term बच्चा, it is three year, it is three year term. ठीक है जी, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या बनेगा? टू ओनली, दो हमारा करेक्ट ऑप्शन बनेगा। ठीक है जी, ओके, ठीक है जी, ओके ओके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ठीक है स्टूडेंट, ये सेशन मैं यहीं पे ओवर करती हूँ, राइट। आगे वाले क्वेश्चन जो है वो हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे, राइट। और इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है फॉर punjab civil services, जो एक्सक्लूसिवली डेडिकेट है स्टूडेंट हमारे प्रीलिम्स को लेकर। प्रीलिम्स फोकस ये बैच है स्टूडेंट। और इवन इसके साथ आपको students recorded classes online offline दोनों मोड अवेलेबल हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस भी अवेलेबल हैं, टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है, जिसमें आपके मंथली टेस्ट होंगे, वीकली टेस्ट होंगे, right, sectional test, mock, full length test, सभी टेस्ट इंक्लूड है स्टूडेंट। तो आप इस इसके लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं for punjab civil services. Okay student, okay okay, ठीक है, मैं ये सेशन ओवर कर रही हूँ। Thank you, thank you so much, have a nice day.